हेलो बच्चों, ये क्वेश्चन आपका mechanical properties of solid chapter का एक्सरसाइज का क्वेश्चन है, ठीक है। देखो क्वेश्चन में क्या कह रहा है, यहाँ पे एक हमें ये स्टील वायर दे रखा है, एक हमें कॉपर वायर दे रखा है, ठीक है। तो ये एक स्टील वायर है और ये आपका एक कॉपर वायर है। स्टील वायर का लेंथ और एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन दे रखा है और कॉपर वायर का लेंथ और एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन ये दे रखा है। देखो यहाँ पे गिवन भी है, तो ये वैल्यू, ये डेटा मैंने यहाँ पे, यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है। देखो steel wire of length 4.7 metre, इसका लेंथ, जिसे स्टील वायर की लेंथ को मैं एल वन से रिप्रेजेंट कर रहा हूँ, कॉपर वायर की लेंथ को मैं एल टू से रिप्रेजेंट कर रहा हूँ, ठीक है। तो लेंथ कितना दे रखा है 4.7 मीटर और area of cross section three into ten की power of minus five metre square, ठीक है। ये एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन है इसका। अगर हम कॉपर की बात करें तो कॉपर का जो लेंथ दे रखा है 3.5 मीटर दे रखा है ये, और उसका जो एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन दे रखा है वो फोर इंटू टेन की power minus five metre square दे रखा है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे क्या कह रहा है कि ये जो स्टील वायर है, steel wire stretches by the same amount as a copper wire under a given load. देखो इसमें क्या है, एक लोड यहाँ पे सस्पेंड कर रहा है, ठीक है। यहाँ पे एक लोड क्या कर रहा है, ये जितना लोड यहाँ पे सस्पेंड कर रहा है उतना ही लोड यहाँ पे भी सस्पेंड कर रहा है, ठीक है। ये लोड सेम है, तो इस लोड की वजह से नीचे फोर्स लग रहा होगा और सेम उतना ही फोर्स यहाँ पे भी लग रहा होगा। इस लोड, दोनों लोड सेम है तो जितना फोर्स यहाँ पे लग रहा होगा उतना ही फोर्स यहाँ पे भी लग रहा होगा। तो यहाँ पे जो इल-, दोनों लोड क्या है, ये सेम है, ठीक है। तो यहाँ पे कुछ एलोंगेशन होगा, यहाँ पे कुछ एलोंगेशन होगा, तो यहाँ पे भी कुछ एलोंगेशन होगा। तो यहाँ पे इंटरेस्टिंग चीज़ ये है कि ये जो एलोंगेशन है ना डेल्टा एल, ये जो एलोंगेशन है डेल्टा एल, चलो इसे डेल्टा एल वन नाम दे देते हैं, इसे डेल्टा एल टू नाम दे देते हैं। तो ये जो एलोंगेशन है ये सेम है, जितना एलोंगेशन यहाँ पे हुआ है उतना ही एलोंगेशन यहाँ पे भी हुआ है। देखो यहाँ पे लिख रहा है ना stretches by the same amount. ये जो स्टील वायर है, ये स्टील वायर जो स्ट्रेच हुई है सेम अमाउंट पे स्ट्रेच हुई है as that of copper wire, ठीक है। जैसी ये कॉपर वायर जितना स्ट्रेच हुआ है उतना ही ये स्टील वायर भी क्या हुआ है, स्ट्रेच हुआ है। तो यहाँ पे ये जो डेल्टा एल वन है और ये जो डेल्टा एल टू है, ये दोनों के दोनों क्या है, सेम है। और ये जो फोर्स अप्लाई हो रहा है इस पे और यहाँ पे जो फोर्स अप्लाई हो रहा है ये भी सेम है, ठीक है। अब देखो हमें क्या कह रहा है, what is the ratio of Young modulus of steel that of copper. हमें क्या करना निकालना है, Young modulus of steel और divided by Young modulus of copper निकालना है, इनका रेशियो निकालना है, ठीक है। तो ये यंग मॉडुलस ऑफ स्टील है divided by Young modulus of copper हमें निकालना है। सबसे पहले यंग मॉडुलस का फॉर्मूला क्या होता है, यंग मॉडुलस का जो फॉर्मूला होता है वो होता है stress, stress divided by strain होता है। तो बच्चों जो यंग मॉडुलस होता है, स्ट्रेस क्या होता है, स्ट्रेस होता है आपका force divided by area, strain क्या होता है आपका elongation divided by original length, ठीक है। तो देन फाइनली हम इसे इस तरीके से लिख सकते हैं, ये एफ डिवाइडेड बाय ए, ये डेल्टा एल और ये ओरिजिनल लेंथ है, ओके। तो देखो यहाँ पे ये एक्सप्रेशन मुझे मिल गया यंग मॉडुलस का। हमें रेशो निकालना है, स्टील का यंग मॉडुलस और कॉपर का यंग मॉडुलस में रेशियो निकालना है। तो इज इक्वल टू क्या हो जाएगा बच्चों, ये वाला एक्सप्रेशन मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ, यहाँ पे, ठीक है। स्टील का जो यंग मॉडुलस होगा उसे हम इससे कैलकुलेट कर सकते हैं। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये फोर्स इनटू ये लेंथ है ओरिजिनल लेंथ किसकी ओरिजिनल लेंथ बच्चों? ये वायर का ओरिजिनल लेंथ ओरिजिनल लेंथ मैं स्टील का यंग मॉडुलस निकाल रहा हूँ यहाँ पे, ठीक है? तो ये हो जाएगा length of steel divided by यही वाला मैं फॉर्मूला लिख रहा हूँ, ठीक है? डिवाइडेड बाय बच्चों, ये एरिया ऑफ़ क्रॉस सेक्शन ये इलोंगेशन है। तो एरिया ऑफ़ क्रॉस सेक्शन ये वाला area of cross section into delta L elongation ठीक है? तो डेल्टा एल वन मैंने यहाँ पे नाम दे दिया। ये डिवाइडेड बाय डिवाइडेड बाय अब यंग मॉडुलस ऑफ़ copper निकालना है तो यंग मॉडुलस ऑफ़ copper कैसे निकालेंगे? इसका यंग मॉडुलस बच्चों। इसके लिए भी जो फोर्स यहाँ पे अप्लाई हो रहा है, वही फोर्स यहाँ पे भी अप्लाई हो रहा है तो फोर्स तो सेम ही है, ये वाला फोर्स ये वाला फोर्स सेम है। इनटू यहाँ पे क्या आएगा बच्चों, ये लेंथ इसका लेंथ तो इसका जो ओरिजिनल लेंथ है यहाँ से लेकर के यहाँ तक है तो ये L2 है, ठीक है तो यहाँ पे L1 की जगह में क्या आ जाएगा L2 आ जाएगा। ये एरिया ऑफ़ क्रॉस सेक्शन तो बच्चों इसका area of cross section A1 है, इसका area of cross section A2 है तो यहाँ पे A1 आना चाहिए था, ठीक है A1 तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, ये A2 आ जाएगा इनटू ये आ जाएगा आपका डेल्टा एल टू लेकिन यहाँ पे इंटरेस्टिंग चीज़ ये है डेल्टा एल वन और डेल्टा एल टू क्या है सेम है, ठीक है इक्वल इन मैग्नीट्यूड है, और ये फोर्स भी क्या है सेम है। देखो इसे आगे सॉल्व कीजिए, जो steel Young modulus of steel divided by Young modulus of copper is equal to क्या हो जाएगा, देखो ये हो जाएगा आपका F into L one divided by ये area of cross section into delta L one ये ऊपर चला जाएगा। एंड ये हो जाएगा आपका ये F into L two F into ये एल टू एल टू क्या बच्चों, ये जो copper का ओरिजिनल लेंथ है एल टू ठीक है। तो देखो यहाँ पे ये delta L one delta L two तो कट जाएगा, दोनों के दोनों इक्वल हैं, जितना एलोंगेशन यहाँ पे हुआ है उतना ही एलोंगेशन यहाँ पे भी हुआ है, ठीक है। तो ये फोर्स से फोर्स भी कट जाएगा। अब रह गई ये वैल्यू जस्ट हमें यहाँ पुट करनी है, तो ये वैल्यूज तो हमें गिवन है, ये वैल्यूज तो हमें गिवन है। तो वो कितनी दे रखी है, एल वन कितना दे रखा बच्चों, ये फोर पॉइंट सेवन दे रखा है, तो यहाँ फोर पॉइंट सेवन मीटर लिख दीजिए into area of cross A two, A two कितना दे रखा है, ये दे रखा फोर इंटू टेन की पावर माइनस फाइव, तो यहाँ पर आ जाएगा फोर इंटू टेन की power minus five. A one हमें गिवन है थ्री इंटू टेन की power minus five, three into ten की पावर माइनस फाइव इंटू ये एल टू दे रखा है, तो एल टू कितना देखो ये थ्री पॉइंट फाइव दे रखा है, ठीक है, तो ये थ्री पॉइंट फाइव, तो ये तो कट जाएगा आपका, ठीक है, ओके। देन बच्चों इससे आगे हम क्या करेंगे, इसे ये copper, Young modulus of copper is equal to, इसको मल्टीप्लाई कीजिए, फोर सेवन जा twenty eight, two carry four four जा sixteen, seventeen eighteen, eighteen point eight आएगा यहाँ पे, और इसे मल्टीप्लाई कीजिए थ्री फाइव जा फिफ्टीन, थ्री थ्री जा नाइन, टेन पॉइंट फाइव आएगा। अब देखो बच्चों इसे मैं कैलकुलेटर से डिवाइड करके बता रहा हूँ कितनी वैल्यू आ रही है, one eighty eight divided by one hundred five, ये आ रहा है बच्चों, ये आएगा आपका one point seven nine divided by one. तो ये जो रेशो आ रहा है, ये रेशो आ रहा है one point seven nine ratio one. तो फाइनली बच्चों हम इसे जो है ना, इसे राउंड ऑफ में भी लिख सकते हैं, हम इसे 1.8 भी लिख सकते हैं, रेशो 1, ठीक है। तो ये जो रेशो आ रहा है हमें Young's model of modulus of steel और यंग्स मॉडुलस ऑफ copper में रेशो बताना था, तो इतना रेशो आ रहा है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आपका कंप्लीट हो जाता है।